हेलो दोस्तों क्या कभी आपने सोचा है कि किनर कैसे जनम लेता है और क्या कहता है पुरान और चोतिश तो चलिए इसके बारे में विस्तार पूरवक जानते हैं प्रक्ती में नर और नारी के अलावा एक अन्यवर्ग भी है जिसे पूरी तरह से नर नहीं कहा जाता ना वो पूरी तरह से नारी होता है इसे किनर कहा जाता है जिसे लोग हिजडा या ट्रांसजेंडर भी कहते हैं जी हाँ हिजडा जिसके बारे में जानने की उत्सुकता हमे जैसा ही रहता है या यू कहें ये जानंग कभी विक्सित ही नहीं होता किनरों के अंदर अलग प्रकार के गुण पाए जाते हैं इस प्रकार के गुण ना तो पुरुशों में होते हैं और ना ही स्त्रियों में इनका रहन सहन पहनावा काम धंदा सब कुछ भिन होता है आपको बात करें जोतिश शास्त्र की और पुराणों की तो किंडर का जनम को लेकर इसके लिए अलग-अलग दावे किये जाते हैं। जोतिश शास्त्र की अगर माने तो इससे बचाव का कोई तरीका नहीं है। प्रकार में नहीं बढ़ पाता जिस वज़े से व्यक्ति एक ट्रांसजेंडर या हिजड़ा बन जाता है। हम आशा करते ही जानकारी आपको रोचक लगी होगी और आप इसे अपने मित्रों के साथ आवश्य शेयर करेंगे। दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें धन्यवाद।